आ गया है साउंड का chapter और साउंड का यह है पार्ट टू। लेकिन पार्ट वन आप लोगों ने अगर नहीं देखा है, कोने पे जाकर क्लिक करो और उस पार्ट को देख कर आओ। बहुत ही अच्छा वीडियो बना था और बहुत ही अच्छा तरीका से मैंने पार्ट वन को, मतलब SOUND CHAPTER को बहुत ही अच्छे तरीका से उसमें समझाया है। अगर उस वीडियो को नहीं देखते हो तुम तो इस वीडियो को भी तुम नहीं समझ पाओगे। इसलिए आज हम लोग चालू करने वाले हैं SOUND CHAPTER। लेकिन मैंने कम्युनिटी पोस्ट में बताया था, पोस्ट किया था कि SOUND CHAPTER आने वाला है, कमिंग सून लिख के, नेक्स्ट वीडियो कमिंग सून लिख के पोस्ट किया था कम्युनिटी पे, लेकिन वो वीडियो नहीं आ पाया। क्यों नहीं आ पाया? क्योंकि एग्ज़ाम स्टार्ट हो चुका था और एग्ज़ाम का प्रिपरेशन भी बहुत बाकी था, इसलिए मैं वीडियो नहीं ला पाया। तो आज वीडियो आ रहा है। तो ये वीडियो है Characteristics Of Vibrations में, मतलब ये वीडियो में हम लोग स्टार्टिंग करेंगे Characteristics Of Vibration। तो लास्ट topic मैंने स्टार्ट मतलब ख़त्म किया था, क्या था वो? था साउंड इन वैक्यूम था। Sound in vacuum, sound needs a medium to travel था। उसमें sound in vacuum, sound vacuum में ट्रेवल करता है या नहीं करता है, उसके बारे में हम लोगों ने पिछले वीडियो में चर्चा किया था, लास्ट topic. तो यहाँ पे Characteristics Of Vibration पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला point, sound is a type of energy made by vibration. आप लोग तो जानते हो, पढ़े भी हो, पिछले वाले वीडियो में भी मैंने बताया था कि साउंड एक तरह का एनर्जी है। कौन सा एनर्जी है? मैकेनिकल एनर्जी है, जो कि वाइब्रेशन से प्रोड्यूस होता है, बनता है या प्रोड्यूस होता है, इस तरह से हम लोग बोल सकते हैं। फिर in some cases this vibration are clearly visible, मतलब कुछ कुछ केसेस में, मतलब कुछ सिचुएशन में ये जो वाइब्रेशन है वो हमें क्लियरली दिखाई पड़ते हैं। कहाँ कहाँ दिखाई पड़ते हैं? जैसे आप लोगों ने गिटार पकड़ा होगा या उसको चलाया होगा, उसके तार को अगर हम रब करते हैं, हिलाते हैं, प्लग्ड करते हैं तो वो वाइब्रेट करता है, तो हमें दिखाई भी देता है, ऊपर नीचे ऐसे ऐसे होता है, वाइब्रेट करता है, वो दिखाई भी देता है। जैसे रबड़ का भी मैंने एग्जांपल लिया था, रबड़ को भी अगर हम दोनों साइड से पकड़कर बीच में ऐसे ऐसे करेंगे तो भी वो वाइब्रेट करेगा और वो हमें दिखाई भी देगा। तो कुछ केसेस में वाइब्रेशन जो है वो हमें क्लियरली दिखाई देते हैं। तो इसी का एग्जाम्पल भी वही लिखा हुआ है गिटार वाला, string of a guitar is clearly visible when it is plucked vibrating up and down, मतलब तो आप, मैंने आपको समझा दिया। फिर but in some cases the vibration are not visible because they are too small to be seen with our naked eyes. This vibration can be felt by touching the vibration object, vibrating object.
जैसे कुछ कुछ केसेस में हमें वाइब्रेशन नहीं दिखाई देते हैं। जैसे हम लोग, मैं आपको बोल रहा हूँ, आपके मोबाइल से आवाज़ आ रहा होगा तो वो भी वाइब्रेशन हो रहा है, लेकिन वो आवाज़ आप पे पहुँच रहा है, लेकिन वो वाइब्रेशन दिख नहीं रहा है, वो सिर्फ और सिर्फ सुनाई दे रहा है, महसूस हो रहा है, फील हो रहा है। तो कुछ केसेस में जो वाइब्रेशन होते हैं वो हमें पता क्यों नहीं चलते, क्योंकि वो बहुत ही छोटे वाइब्रेशन होते हैं और छोटे मतलब छोटे होते हैं और बहुत ही फास्ट होते हैं, जो हमारी आँखों से नहीं देखे जा सकते। इसीलिए उनको हम कैसे, अ, फील कर सकते हैं, मतलब, अ, उसको देख सकते हैं, फील कर सकते हैं, देख नहीं सकते हैं। तो जैसे टच करके, जैसे आपका मोबाइल से अभी आवाज़ आ रहा होगा मेरा, तो उसमें वहाँ पे आप टच करो जहाँ से स्पीकर में से आवाज़ आता है, वो वाइब्रेट करेगा। और एक और एग्जांपल मैं नेचुरल लाइफ से भी दे देता हूँ कि अगर मैं बोल रहा हूँ या आप भी बोल रहे, बोल रहे होगे कभी, तो अपने गले को, थ्रोट को छू कर देखना, वो वाइब्रेट करेगा। देखो मैं बोल रहा हूँ और ये मेरा गला वाइब्रेट कर रहा है। इसी वाइब्रेशन को बोलते हैं कि, अ, हम अपनी आँखों से नहीं देख सकते, बस फील कर सकते हैं। कब? जब हम अपने उस वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट को टच करेंगे तब, ठीक। उसके बाद यही एग्जाम्पल लिखा हुआ है, when we speak और sing our vocal cords, vocal cords vibrates, we are not able to see them but can be feel the vibration if we put our hand over the front of, uh, the throat. मतलब अपने, हाँ, थ्रोट के आगे अगर हाथ को रखें तो वह वाइब्रेट भी करता है। यही हो गया Characteristics Of Vibration। इसको पढ़ो, नोट डाउन करो और उस वीडियो को भी जरूर देखना। अब हम लोग को पढ़ना है रिकॉर्डिंग वाइब्रेशन, मतलब हम लोग वाइब्रेशन को रिकॉर्ड कैसे कर सकते हैं, नाप कैसे सकते हैं, हाउ टू मेजर वाइब्रेशन। इस, अ, topic का नाम ये भी हो सकता है हाउ टू मेजर वाइब्रेशन या रिकॉर्डिंग वाइब्रेशन। तो हर पार्टिकल के पास, हर वाइब्रेटिंग पार्टिकल के पास तीन टाइप के कैरेक्टरिस्टिक्स होते ही होते हैं। कौन-कौन से? एम्पलीट्यूड, टाइम पीरियड और फ्रीक्वेंसी। टाइम पीरियड तो समझ में आ रहा होगा कि वाइब्रेशन हो रहा है तो कितने टाइम में हो रहा है। एम-, एम्पलीट्यूड और फ्रीक्वेंसी क्या है और टाइम पीरियड भी क्या है। तो ये समझने के लिए वीडियो को आगे भी देखना होगा और हम लोग पहले इस एग्जाम्पल को समझते हैं। क्या है एग्जाम्पल? ये पेंडुलम, सिंपल पेंडुलम, पेंडुलम। तो इन तीन चीज़ों को समझने के लिए हम लोग एक पेंडुल, पेंडुलम का सहारा लेंगे। पेंडुलम का सहारा लेके, सिंपल पेंडुलम का सहारा लेके हम लोग इन तीन topic को आराम से समझ, समझ जाएँगे। तो सबसे पहले ये है सिंपल पेंडुलम का डायग्राम। इस डायग्राम को आप नोट डाउन कर सकते हो और ये कुछ है पॉइंट्स की जीरो, यहाँ पे ये जीरो का है तो ये मीन पोजीशन कहलाता है और ए बी एक्सट्रीम पोजीशन कहलाता है, बस इतना ही है। तो ये सब कुछ लिखा हुआ है, वो मैं बस अभी समझा देता हूँ।
तो सबसे पहले देखो इसको क्या बोलते हैं, ये जो गोल है तीनों गोल, उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, इस गोल को बोलते हैं बॉब। क्या बोलते हैं? बॉब बोलते हैं, बी ओ बी, बॉब। तो बॉब जो है अगर ये नॉर्मल पोजीशन पे रहता है तो इसको मीन पोजीशन बोला जाता है। अगर वो हिलता है तो वो मैक्सिमम कितना जा सकता है, जैसे मैं यहाँ पे डंडा खड़ा कर दूँ ऐसे करके, और यहाँ पे ये कितना दूर तक जा सकता है, उस जितना दूर तक मैक्सिमम जा सकता है उस पोजीशन को एक्सट्रीम पोजीशन कहते हैं। ठीक, मीन पोजीशन मतलब नॉर्मल पोजीशन जहाँ पे काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होता है, और एक्सट्रीम पोजीशन जहाँ पे मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी होता है। पोटेंशियल एनर्जी होता है वो मैक्सिमम होता है, वहाँ पे कोई भी, अ, काइनेटिक एनर्जी नहीं होता है। जब वो नॉर्मल प्लेस पे होता है, मीन पोजीशन पे होता है, तब उसका जो काइनेटिक एनर्जी होता है वो मैक्सिमम होता है। ठीक, तो हाईएस्ट पॉइंट ऑफ स्विंग इसको बोलते हैं, मतलब जहाँ तक जा सकता है हाईएस्ट मैक्सिमम, उस पोजीशन को एक्सट्रीम पोजीशन मैंने बता दिया। तो यही है, बस थोड़ा सा डायग्राम है। अगर इन चीज़ों, इन तीन चीज़ों को समझना है तो आपको इस डायग्राम को थोड़ा सा याद भी रखना होगा। जैसे मैं वहाँ पे अगर बताऊँ कि एम्पलीट्यूड क्या होता है, अ, फ्रीक्वेंसी क्या होता है, टाइम पीरियड क्या होता है, तो वहाँ पे मैं छोटा सा डायग्राम भी पारूँगा इस तरह से पेंडुलम का, और यहाँ पे नाम दे दूंगा ए ओ बी, मतलब नाम दूंगा तो बस इसी का नाम दूंगा, ये नहीं कि बी यहाँ पे ओ यहाँ पे, ऐसा नहीं है, मैं नाम दूंगा बस यही। तो आपको इसको याद भी रखना होगा, थोड़ा सा आपको याद करो। और यहाँ पे हम लोग आगे बढ़ते हैं इन तीजों, इन तीन चीज़ों को समझने के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले इस डायग्राम को नोट डाउन करो और किसको क्या बोलते हैं वो आप लोग देखो। तो मैंने बताया, पहले क्या बताया कि अगर मीन पोजीशन पे है बॉब तो उस समय काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होता है, और एक्सट्रीम पोजीशन पे पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होता है, काइनेटिक एनर्जी वहां पे होता ही नहीं है। काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है, वो आपको आगे वाले क्लासेस में पढ़ना है। तो बस इतना जानो कि मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी कहाँ होता है, मीन पोजीशन पे होता है, और काइनेटिक, अ, मतलब पोटेंशियल एनर्जी कहाँ पे होता है, तो एक्सट्रीम पोजीशन पे होता है, जब बॉब ए चाहे तो बी पे रहता है। ठीक, तो इसी, अ, मतलब पेंडुलम के डायग्राम को आपको याद रखना है। और इतना बात समझ लो कि हर पार्टिकल के पास तीन कैरेक्टरिस्टिक, हर वाइब्रेटिंग पार्टिकल के पास तीन कैरेक्टरिस्टिक होते ही होते हैं, एम्पलीट्यूड, टाइम पीरियड और फ्रीक्वेंसी। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं सबसे पहले एम्पलीट्यूड से, जिसका साइन होता है ए। मतलब साइन का मतलब उसको सिंबल दिया गया है कि ए से तुम डिनोट होना, तुमको ए नाम से पहचाना जाएगा फिजिक्स में। तो यहाँ पे एम्पलीट्यूड का मतलब ए, तो यहाँ पे पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट और ये थोड़ा सा डायग्राम और पेंडुलम से भी हम लोग समझेंगे। मैंने बताया था कि पेंडुलम से भी मैं ड्रॉ करके किनारे साइड में बताऊंगा कि कैसे एम्पलीट्यूड काम, क्या, क्या एम्पलीट्यूड होता है और कैसे एम्पलीट्यूड इस पेंडुलम पे लगता है। तो सबसे पहले द पहला point, the maximum distance covered by a vibrating और स्विंगिंग ऑब्जेक्ट फ्रॉम इट्स मीन पोजीशन। मतलब मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा डिस्टेंस कवर किया हुआ किसी वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट से और किसी वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट से या स्विंगिंग ऑब्जेक्ट से उसके मीन पोजीशन से। जैसे मैंने बताया था पेंडुलम से हम लोग पहले इस पहले पॉइंट को समझते हैं कि यहाँ पे देखो ये जो रहता था मीन पोजीशन रहता था, ये क्या रहता था, ये जो बॉब है यहाँ पे अगर रहेगा तो ये मीन पोजीशन है, यहाँ पे एट रेस्ट पे है। और जैसे ही, जैसे मैं दिखाता हूँ आपको, इसको उधर ढकेल के इधर छोड़ेंगे तो ये ऐसे ऐसे करके आना चालू होगा, ठीक। तो ये जो आएगा इस तरह से, इस तरह से इधर आएगा, ठीक, या उधर भी जाएगा, तो इसका जो ज़्यादा से ज़्यादा कवर किया वाला डिस्टेंस कौन सा होगा, ए होगा और बी होगा, ठीक। तो मतलब इनिशियल मीन पोजीशन से वो मैक्सिमम डिस्टेंस कवर करता है कोई भी वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट, तो उसको क्या बोलते हैं, एम्पलीट्यूड। अब इस डायग्राम से समझो, ये एम्पलीट्यूड का मेन डायग्राम हो गया, इससे आप लोग वेवलेंथ को भी समझ सकते हो। मैंने वेवलेंथ पढ़ाया भी है, अ, पिछले वाले वीडियो में। <coughs> तो यहाँ पे बे-, सबसे पहले देखो, कोई भी वेवलेंथ जाती है, मतलब कोई साउंड प्रोड्यूस होता है तो इस तरह से जाती है, ठीक। तो इसका जो इनिशियल पॉइंट से जो उ-, अ, मेन मैक्सिमम डिस्टेंस होता है, कितना वो लाउडर जा सकता है, वो मैक्सिमम डिस्टेंस जो होता है मीन पोजीशन से, उसी को हम एम्पलीट्यूड कहते हैं। और दो एम्पलीट्यूड मतलब दो, अ, दो मैक्सिमम डिस्टेंस के बीच में जो ये जो गैप होता है उसी को हम लोग वेवलेंथ भी बोलते हैं। समझ में आया? तो पहले पेंडुलम से समझाते हैं, मैं, मैं फिर से समझाता हूँ, ठीक। Maximum distance covered by a vibrating और स्विंगिंग ऑब्जेक्ट। मैक्सिमम डिस्टेंस मतलब मीन पोजीशन से वो कितना दूर जा सकता है, मतलब मैक्सिमम से मैक्सिमम जा सकता है, उसी को उसका एम्पलीट्यूड कहते हैं। वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट का उसको एम्पलीट्यूड कहते हैं। जैसे वो यहाँ से यहाँ तक आया तो यहाँ पर उसका एम्पलीट्यूड होगा, वहाँ से यहाँ आया तो मैक्सिमम डिस्टेंस होगा मीन पोजीशन से, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, अ, एम्पलीट्यूड बोलते हैं। और जिसका सिंबल ए होता है, जिसका पहला लेटर से ही ए होता है, ठीक। उसके बाद दूसरा पॉइंट भी है यहाँ पे, तो यहाँ पे भी समझो सेम ही चीज़ लिखा हुआ है, बस थोड़ा सा अच्छा से लिखा हुआ है सेकंड पॉइंट में कि amplitude describes how much far the Oscillating object is displaced from its central position. मतलब ये थोड़ा सा बुकिश लैंग्वेज और ये मैंने थोड़ा सा खुद से बनाया है और आप लोग समझ सकते हो इससे बढ़िया से कि एम्पलीट्यूड को हम ऐसे डिस्क्राइब कर सकते हैं कि कितना दूर, how far, how much far, मतलब कितना दूर ऑक्सीलेटिंग ऑब्जेक्ट यानी कि vibrating object, swinging object displace जा सकता है अपने सेंट्रल पोजीशन से। मतलब ये ओ पोजीशन जो है वो सेंट्रल पोजीशन है और यहाँ से कितना दूर तक वो जा सकता है। कितना दूर का मतलब कि एम, अ, ये अगर बॉब को हम लोग छोड़ेंगे, थोड़ा सा इधर खींचेंगे और छोड़ देंगे तो वो घूमना चालू करेगा। मतलब ओ से जब ए पे आएगा तो वो उसका मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट, मैक्सिमम डिस्टेंस होगा अपने सेंट्रल पोजीशन से। ये बोल रहा है ये दूसरा पॉइंट। तो यहाँ पे इसको भी मैंने समझा दिया और इसको भी मैंने समझा दिया, लेकिन आपको ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लग रहा होगा तो मैं इसको फिर से समझाता हूँ। तो ये एम्पलीट्यूड किसको बोलते हैं? जैसे ही साउंड प्रोड्यूस हुआ इस तरह से वो जा रहा है, ट्रेवल कर रहा है, किसके मदद से? मीडियम की मदद से, चाहे air, liquid, sorry, gas, liquid और सॉलिड, यही तीन से जाता है, वैक्यूम से नहीं जाता है। मैंने पढ़ाया है पिछले वीडियो में, आप लोग देखो जाके पहले वीडियो। तो यहाँ पे उसके सेंट्रल पोजीशन से वो कितना दूरी मैक्सिमम से मैक्सिमम जा सकता है, वो लेंथ, कौन, वेवलेंथ कितना जा सकता है। और दो एम्पलीट्यूड के बीच में बनता है वेवलेंथ, मतलब यहाँ से यहाँ तक, मतलब ये इतना हुआ एक वेवलेंथ, एक वेवलेंथ। इसी तरह से काउंट होता है एम्पलीट्यूड, वाइब्रेट रिकॉर्ड होता है, हम लोग उसको रिकॉर्ड कर सकते हैं। मैंने पढ़ाया रिकॉर्डिंग वाइब्रेशन भी, अभी रिकॉर्डिंग वाइब्रेशन ही चल रहा है, तो इसको आप लोग नोट डाउन करो। और अब हम लोग पढ़ेंगे time period. Time, time period, time period का जो सैम्बल होता है वो टी से होता है, टी होता है, ठीक। उसके बाद पहला पॉइंट पढ़ेंगे, दूसरा पॉइंट पढ़ेंगे, लेकिन मैंने वहाँ पे पेंडुलम जो है मिटा दिया है, तो पेंडुलम से आप लोग समझ सकते थे, लेकिन हमें ज़रूरत पड़ेगा तो मैं मिटा दूँ, ड्रॉ कर दूंगा, सॉरी मिटा नहीं दूंगा। टाइम पीरियड जिसको हम लोग टी से डिनोट करते हैं, is the time taken by a vibrating object और oscillating object to complete one vibration. मतलब एक वाइब्रेशन कंप्लीट करने में जो समय लगता है, टाइम लगता है, कोई भी चीज़ दुनिया में होता है तो उसको होता है तो वो टाइम लेता ही लेता है। जैसे मैं अभी पढ़ा रहा हूँ तो मैं, मैं अपने टाइम दे तो रहा हूँ तब तो पढ़ा रहा हूँ, कोई भी चीज़ टाइम लेगा तभी वो पूरा होगा, नहीं तो नहीं होगा। इसलिए टाइम पीरियड मतलब वाइब्रेशन होने के लिए भी कुछ टाइम की ज़रूरत पड़ता है। उस टाइम को हम लोग किसी भी वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट के टाइम को जो टाइम लेता है वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट वाइब्रेट करने में, उसी को हम लोग बोलते हैं टाइम पीरियड, जिसको टी से टी से डिनोट किया जाता है, टी से लिखा जाता है। तो यहाँ पे एसआई यूनिट क्या होता है टाइम का, तो SI unit of measuring time period is second, मतलब सेकंडों में नापा जाता है इस टाइम पीरियड को। जैसे कैसे नापा जाएगा, <clears throat> टू सेकंड, इस तरह से दो सेकंड लिया वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट वाइब्रेट करने में, तीन सेकंड लिया या जीरो पॉइंट जीरो थ्री सेकंड, इससे कर करके जीरो पॉइंट में भी लेता है। तो इस तरह से वो क्या लेता है, वो टाइम लेता है वाइब्रेट करने में। तो अब हम लोग चालू करेंगे फ्रीक्वेंसी। तो फ्रीक्वेंसी क्या है और फ्रीक्वेंसी और टाइम पीरियड में रिलेशन क्या है, उसका संबंध क्या है, वो भी जानेंगे। तो फ्रीक्वेंसी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले फ्रीक्वेंसी का लिखते हैं, क्या फ्रीक्वेंसी होता है और कैसे होता है, क्यों होता है और टाइम से उसका रिलेशन है क्या, कैसे वो टाइम से संबंध बनाता है। तो अब पढ़ेंगे फ्रीक्वेंसी। तो फ्रीक्वेंसी का जो साइन होता है वो एफ होता है। क्या होता है? एफ। एफ का मतलब फ्रीक्वेंसी। तो फ्रीक्वेंसी क्या होता है और ऑक्सिलेशन क्या होता है? तो ऑक्सिलेशन आप लोगों ने सेवन में पढ़ा था कि ऑक्सिलेशन मतलब मीन पॉइंट, मतलब बॉब अगर ओ से ए पे जाए और फिर ओ से फिर बी पे जाए और फिर से लौट कर ओ पे आ जाए, उसी को ऑक्सिलेशन बोलते हैं। तो हम मैं इसको अच्छे से बताऊंगा, पहले फ्रीक्वेंसी क्या होता है पहले वो जान लेते हैं। Frequency is defined as the number of oscillation per second, मतलब कितना ऑक्सिलेशन वो एक सेकंड में मार सकता है उसी को फ्रीक्वेंसी कहते हैं। फ्रीक्वेंसी का जो साइन होता है वो हर्ट्स होता है, एच जेड हर्ट्स। क्या? हर्ट्स, हर्ट्स होता है, ठीक। Frequency is measured in hertz, so when an object make one vibration in one second then its frequency is one hertz. मतलब क्या बोला, पहले ऊपर वाला पॉइंट नहीं समझाया मैंने तो मैं समझा देता हूँ। Frequency is defined as number of oscillation per second, मतलब ऑक्सिलेशन पहले क्या होता है, पहले मुझे ये बताओ कि ओ से अगर ए पे जाए और फिर से ए से बी पे जाए और बी से फिर यहाँ पे आए, उसको क्या बोलेंगे? ऑक्सिलेशन बोलेंगे। आप लोगों को सेवन chapter सेवन क्लास में पढ़ा था, आप लोगों को chapter मिला था वहाँ पे मोशन, मोशन में आप लोगों को ये पेंडुलम के बारे में पढ़ा था और ऑक्सिलेशन क्या होता है वो भी पढ़ा था। तो इसमें उतना नई बात नहीं है कि ऑक्सिलेशन क्या होता है। आ, मैं बता देता हूँ डेफिनेशन, आप लोग लिख लो, मैंने लिखा नहीं है तो मैं बता देता हूँ पहले।
तो लिख लो, ऑक्सिलेशन का होगा the motion from A to B, the motion from A to B मतलब ओ से निकला ए पे गया, फिर बी पे गया और एंड बैक टू ए, फिर बैक आया ए के पास और फिर से ओ के पास चला गया, तो ये होता है वन ऑक्सिलेशन। मतलब यहाँ पे देखो frequency is measured in hertz H Z, so when an object makes one vibration, एक वाइब्रेशन यानी कि एक ऑक्सिलेशन वो करेगा, एक बार जब ऑक्सिलेशन करेगा पेंडुलम और उसको एक सेकंड लगेगा एक ऑक्सिलेशन में, तो हम उसको क्या बोलेंगे, वन हर्ट्ज, एक हर्ट्ज बोलेंगे फ्रीक्वेंसी की भाषा में। फिर से ऑक्सिलेशन क्या होता है, ओ ए से बी, बी से ए और फिर से ओ, मतलब ऐसे गया ए से बी के पास, बी से फिर से लौट आया ए के पास और फिर ओ पे रुक गया, तो उसको क्या बोलेंगे, वन ऑक्सिलेशन। मतलब फ्रीक्वेंसी हम जब एक ऑक्सिलेशन एक पेंडुलम करता है ए-, एक सेकंड में, और तो उसका फ्रीक्वेंसी क्या होगा उस पेंडुलम का, वन हर्ट्ज होगा। ये हो गया नापा तौली। उसके बाद relation between time period and frequency, ये मैंने बताया था, तो पहले इसको नोट डाउन करो और फिर मैं ये बताता हूँ। चलो बता देता हूँ, फिर स-, सारा एक साथ नोट डाउन कर लेना। Since the frequency of vibrating object, since the frequency of vibrating object is equal to the reciprocal और inverse of its time period, मतलब फ्रीक्वेंसी को हम बराबर कब लिख सकते हैं टाइम पीरियड के, जब टाइम पीरियड नीचे हो। समझ में आया? फ्रीक्वेंसी को हम बराबर टाइम पीरियड से कब लिख सकते हैं, जब वो टाइम पीरियड रिसिप्रोकल हो या इनवर्स हो। मतलब कहते हैं हम कि फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी जो होता है वो टाइम पीरियड के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल मतलब जितना ज़्यादा फ्रीक्वेंसी उतना कम टाइम। समझ में आया? जितना फ्रीक्वेंसी उतना कम टाइम लगेगा वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट को, अ, वाइब्रेट करने में। ठीक, ये हो गया फ्रीक्वेंसी का रिलेशन टाइम पीरियड से। टाइम पीरियड से कैसे हुआ, मतलब अगर फ्रीक्वेंसी को बराबर लिखना चाहते हैं टाइम पीरियड के साथ तो कैसे लिखेंगे, बराबर तो लिख दिए लेकिन एक बट्टा में करके लिखना पड़ेगा हमको टाइम पीरियड को, फ्रीक्वेंसी के अगर बराबर लिखते हैं तो। तो ये एक तरह से फॉर्मूला भी हो गया। और आपको अगर न्यूमेरिकल्स मिलता है, बोलेगा, अ, कि Uh, if a pendulum, if a pendulum, uh, takes 2 seconds to vibrate, uh, complete one oscillation, find, find it frequency. तो फ्रीक्वेंसी का फार्मूला लिखना 1 by time period, time period second में होना चाहिए, मिनट में होगा, 2 मिनट होगा तो 120 सेकंड हो जाएगा, 3 मिनट होगा 180 सेकंड हो जाएगा। उस, उस तरह से फ्रीक्वेंसी का निकाल देना टाइम पीरियड, मत, अ, टाइम कित-, अ, कितना फ्रीक्वेंसी हुआ है और टाइम पीरियड को नीचे लिखना है, ठीक। अब यही हो गया तुम्हारा फ्रीक्वेंसी और relation between time period and frequency खत्म, और रिकॉर्डिंग वाइब्रेशन भी खत्म। इस तरह से हम लोग रिकॉर्ड कर सकते हैं वाइब्रेशन को। अब हम लोग पढ़ेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड। लेकिन आप लोग एक बात बताओ मुझे कि हर साउंड अलग, अ, एक जैसा होता है क्या? अरिजीत सिंह और लता मंगेशकर का आवाज़ एक जैसा होता है? नहीं ना, डिफरेंट होता है। तो उसी को बोलते हैं characteristics of sound. Sound, the sound is produced by one instrument is also different from another. मतलब जैसे अरिजीत सिंह और लता मंगेशकर का आवाज़ अलग होता है, उसी तरह हर एक आवाज़ अप-, अ, अलग होता है, एक दूसरे से अलग होता है। कुछ का पिच ज़्यादा होता है, कुछ का क्वालिटी ज़्यादा होता है, किसी का, किसी का लाउडनेस ज़्यादा होता है। इसी तरह से कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड को डिफाइन किया जाता है। तो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड कितने प्रकार के होते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं? तो loudness, pitch and quality are the three characteristics of sound that help in distinguish sound. मतलब हम लोग को साउंड अलग-अलग क्यों सुनाई देता है? इन्हीं तीन, अ, कंडीशन के चलते, यही इन्हीं तीन कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड के चलते। मतलब किसी का लाउड होगा साउंड, किसी का पिच ज़्यादा होगा, किसी का क्वालिटी ज़्यादा होगा, बढ़िया होगा। तो, अ, जो कि हमें मदद करता है आवाज़ को पहचानने में कि कौन सा आवाज़ किसका है। जैसे आपको मिक्स करके दे दिया जाए कि लो अरिजीत सिंह का आवाज़ है और एक ही गाने में दो लड़के, एक लड़का का एक लड़की का आवाज़ होता है कि नहीं होता है, उसी में लड़का का आवाज़ कौन सा है, लड़की का आवाज़ कौन सा है, वो आप आइडेंटिफाई कैसे कर लेते हो? इन्हीं तीन, अ, कैरेक्टरिस्टिक्स की वजह से, इन्हीं तीन, अ, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड की वजह से। तो साउंड कितने टाइप्स कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं साउंड के? तो साउंड के पहला होता है लाउडनेस, पिच और क्वालिटी, ठीक, यही तीनों होते हैं। अब इन तीनों के बारे में एक एक करके पढ़ेंगे। तो लाउडनेस सबसे पहले पढ़ेंगे लाउडनेस। तो यहाँ पे लाउडनेस में पहले 1 2 3 4 5 पॉइंट है और एक छोटा सा, अ, एक्सप्लेनेशन है कि लाउडनेस और एम्पलीट्यूड ऑफ वाइब्रेशन में क्या रिलेशन होता है, ठीक। तो इतना पहला पॉइंट पढ़ते हैं।
Loudness of a sound refers to how strongly the sound strikes our ear. मतलब कि लाउडनेस ऑफ साउंड डिपेंड करता है, रेफर्स करता है, अ, कितना तेजी से आपके कानों में साउंड गूंज रहा है, बज रहा है। मतलब लाउडनेस, जितना ज़्यादा लाउड होगा साउंड उतना ज़्यादा आपका कान बजेगा, यही बताता है आपका loudness of a sound. Loudness of a sound refers to how strongly the sound strikes our ear. उसके बाद the loudness of a sound determined by, the loudness of a sound determined by the amplitude of vibration. मतलब loudness of a sound determine किस पे करता है, डिपेंड किस पे रहता है, एम्पलीट्यूड ऑफ वाइब्रेशन पे। एम्पलीट्यूड ऑफ वाइब्रेशन मतलब जितना ज़्यादा एम्पलीट्यूड उतना ज़्यादा लाउड आवाज, मतलब जितना एम्पलीट्यूड ज़्यादा होगा उतना तेजी से आवाज प्रोड्यूस होगा। It is directly proportional to the square of amplitude of vibration. मतलब ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है लाउडनेस स्क्वायर के एम्पलीट्यूड पे। मतलब अस-, अगर हम लाउडनेस का स्क्वायर कर दें और एक तरफ एम्पलीट्यूड को रख दें और बीच में प्रोपोर्शनल का साइन दे दें तो क्या होगा, जितना ज़्यादा एम्पल-, एम्पलीट्यूड होगा उससे, अ, दुगना, मतलब, अ, स्क्वायर गुना, एम्पलीट्यूड का स्क्वायर गुना होगा कौन, लाउडनेस। मतलब कि अगर मान, मान लो, अगर मान लो एम्पलीट्यूड किसी का दो गुना बढ़ चुका है, मान लो कोई साउंड है वो बक रहा था, कोई आदमी बोल रहा था, तो वो एम्पलीट्यूड को, वाइब्रेशन को दो गुना बढ़ा देता है एम्पलीट्यूड को, तो उसका जो लाउडनेस होगा बोलने का वो चार गुना बढ़ जाएगा, मतलब दो के स्क्वायर गुना बढ़ जाएगा। समझ में आया? अगर एम्पलीट्यूड दो गुना हो गया तो लाउडनेस चार गुना बढ़ेगा, ये बोल रहा है ये फॉर्मूला एक तरह से। और ये पॉइंट भी, more the amplitude louder is the sound produce, जितना ज्यादा एम्पलीट्यूड होगा उतना लाउडर साउंड प्रोड्यूस होगा, ये मैंने बताया अभी। तो अब किसी पॉइंट में अगर आपको दिक्कत होता है तो आप मुझे मैसेज, अ, कमेंट कर सकते हो, अ, कमेंट कर सकते हो और मैं उसका वीडियो या शॉर्ट्स बनाकर आपका रिप्लाई कर, कर दूंगा। तो यहाँ पे आपको अगर किसी भी टॉपिक में भी दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। तो यहाँ पे वा-, अ, लाउडनेस, अ, लाउडनेस का स्क्वायर एम्पलीट्यूड ऑफ वाइब्रेशन के प्रोपोर्शनल होता है, ठीक। उसके बाद ये पॉइंट भी क्लियर हो गया। Loudness, loudness is expressed in unit called decibel, dB, D छोटा और बी बड़ा, मतलब लाउडनेस को मेज़र करने के लिए उसका एक यूनिट दिया गया है, लाउडनेस को डिटरमाइन करने के लिए, लाउडनेस को एक्सप्रेस दिखाने के लिए कि कितना लाउड है कोई भी आवाज़, उसको एक यूनिट दे दिया गया है डेसिबल, डीबी, मतलब डीबी। आप लोग कहीं कहीं देखे होंगे, मैं एडिटिंग भी करता हूँ तो अगर उसमें वॉल्यूम बढ़ाने का आता है तो उसमें लिखा हुआ रहता है टेन डेसिबल ऑडियो बढ़ाने के लिए, ट्वेंटी डेसिबल ऑडियो बढ़ाने के लिए, थर्टी डेसिबल ऑडियो बढ़ाने के लिए, तो इस तरह से भी रहता है डेसिबल में। किसमें? डेसिबल में। लाउडनेस बढ़ाने के लिए डेसिबल का प्रयोग करते हैं। अब लाउडनेस हो गया ख़त्म, तो अब हम चालू कर रहे हैं पिच। तो पिच क्या होता है? तो पिच का मतलब होता है pitch is the characteristics of sound which enable us to distinguish a shrill or sharp sound, sound from a hoarse और अ डल साउंड। हॉर्स का मतलब ये नहीं कि घोड़ा, इसका मैं मतलब मैं बताता हूँ। पिच एक ऐसा कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड है जिससे हमें अलग मतलब पता लगाने का, आइडेंटिफाई करने का, आइडेंटिफाई कर सकते हैं पिच से कि कौन सा आवाज़ श्रिल यानी कि तीखा है, कौन सा आवाज़ तीव्र मतलब तेज़ी से आ रहा है, कौन सा आवाज़ मतलब मंद है। मंद का मतलब होता है डल, डल आवाज़, डल आवाज़ है, और कौन सा आवाज़ कर्कश है मतलब थोड़ा सा फट कर आ रहा है। इस तरह से जैसे पिच का मतलब मैं फिर से समझा देता हूँ कि पिच एक ऐसा कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड है जिससे हमें पता ल-, किसी भी साउंड को पता लगाने की लगा सकते हैं पिच से कि कौन सा साउंड मंद है, डल है, कौन सा साउंड शार्प है, शार्प है मतलब तीव्र है, तेजी से आ रहा है, कौन सा साउंड, कौन सा साउंड तीखा है मतलब थोड़ा सा तीखा जैसा उसमें वाइब आ रहा है। तो इस किससे हम लोग पता लगा सकते हैं? तो ये पिच से पचा, प-, पता लगा सकते हैं कि कौन सा आवाज़ तीखा है, कौन सा आवाज़ कड़ा है, कौन सा आवाज़ तीव्र गति से आ रहा है मतलब तेज आ रहा है, कौन सा आवाज़ डल है। इस तरह से हम लोग पिच से पता करते हैं। ठीक, अब दूसरा point, that is the reason why it is easier to distinguish the voice of a child as the woman from the that of man. इसीलिए हम पिच की वजह से हम लोग, अ, पता लगा पाते हैं कि अगर बच्चा बोल रहा है तो हम लोग बच्चा का आवाज़ आ रहा है कि, उम, लड़की का आवाज़ आ रहा है कि एक जवान लड़के का आवाज़ आ रहा है। जैसे कोई भी अगर आदमी बोलता है या बच्चा बोलता है, अगर तीनों साथ में बोले तो आप पता लगा सकते हो कि हाँ ये बच्चा बोल रहा है, ये महिला बोल रही है, ये एक पुरुष बोल रहा है। इस तरह से आप लोग पता लगा सकते हो। किससे? पिच से पता लगा सकते हो। मतलब लगा सकते हो नहीं, आप लगाते ही हो, you human nature है ये, ये आपको आइडेंटिफाई कर, कर ही देगा, आइडेंटिफाई करवा ही देगा। कौन? पिच। तो the shrillness of the sound is called the pitch.
मतलब श्रिलनेस ऑफ अ साउंड को पिच कहा जाता है। क्या कहा जाता है? The shrillness of a sound is called its pitch. मतलब किसी भी साउंड का श्रिलनेस यानी कि तीखी आवाज को, जितना ज़्यादा तीखा आवाज होगा उतना ज़्यादा पिच होगा उस साउंड का, ठीक। अब देखो, the sound with a shrill has a higher frequency, मतलब जितना ज़्यादा श्रिल साउंड उतना हायर फ्रीक्वेंसी भी होगा किसी भी डल साउंड का, किसी भी मंद साउंड का, ठीक। It means the higher the pitch, it means the higher the pitch the higher the frequency, मतलब कि जितना ज़्यादा पिच होगा उतना ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होगा उस साउंड का, ये बोल रहा है ये पॉइंट। तो यहाँ पे अब लास्ट पॉइंट है, the voice of a female is more high pitched than a man's voice, मतलब जो लड़ी महिला आवाज़ निकालती है वो उनका जो पी आवाज़ होता है वो ज़्यादा पिच होता है, वो ज़्यादा श्रिल होता है। श्रिल का मतलब मैंने बताया तीखी आवाज़, मतलब वो बोलती है तो वो तीखा जैसा फील आता है, तो वो ज़्यादा लाउड होता है फ्रीक्वेंसी लाउड होने के कारण। फ्रीक्वेंसी जितना ज़्यादा उतना ज़्यादा लाउड होता है, लेकिन किससे, मैन का वॉइस उतना ज़्यादा तीखा नहीं होता है, उनका थोड़ा कड़ा होता है, भारी आवाज़ होता है। तो यही पढ़ना था पिच में। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं difference between pitch and loudness. Difference between pitch and loudness, pitch और लाउडनेस में क्या-क्या डिफरेंसेस हो सकते हैं। तो सबसे पहले है लाउडनेस और इधर है पिच। पिच और लाउडनेस में दो ही पॉइंट है, दो ही पॉइंट मेन है, ऑलमोस्ट मतलब ऑलमोस्ट सेम ही है, एक ही डिफरेंस है कि ये एम्पलीट्यूड पे डिपेंड करता है, ये फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है। तो पहले पॉइंट पढ़ के आपको समझाता हूँ कि it depend upon on the amplitude of vibrating object, मतलब लाउडनेस कैसे किसी वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट के एम्पलीट्यूड पे डिपेंड करता है। मतलब जितना ज़्यादा एम्पलीट्यूड होगा उतना ज़्यादा लाउडनेस बढ़ेगा। जैसे मैंने लाउडनेस का टॉपिक में भी पढ़ाया कि एम्पलीट्यूड जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा लाउड होगा वो आवाज़। तो एम्पलीट्यूड, सॉरी लाउडनेस किस पे डिपेंड कर रहा है? डिपेंड कर रहा है एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड पे, कि अगर एम्पलीट्यूड बढ़ेगा तो ही मैं बढ़ूंगा, नहीं तो मैं हिलने वाला भी नहीं हूँ, ठीक। अब उधर है it depend upon the frequency of vibrating object, मतलब ये पिच डिपेंड किस पे करेगा? ये डिपेंड करेगा फ्रीक्वेंसी पे। अभी मैंने पढ़ाया कुछ देर पहले ही, दो ही मिनट भी नहीं, दो मिनट भी नहीं हुआ यहाँ पे। और पिच का मतलब होता है फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करना, मतलब shrillness of a sound is called pitch, but frequency पे डिपेंड कैसे करता है? फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड मतलब फ्रीक्वेंसी जितना ज़्यादा होगा उतना साउंड श्रिल आएगा, और अगर फ्रीक्वेंसी कम होगा तो साउंड बेस साउंड करेगा, मतलब डल साउंड करेगा, ठीक। तो यहाँ पे दूसरा पॉइंट है it does not change with change in frequency, मतलब इसको फ्रीक्वेंसी से कोई लेना देना नहीं है लाउडनेस को।
लाउड, अ, लाउडनेस किसी भी आवाज़ का एम्पलीट्यूड डिसाइड करेगा कि बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा, लेकिन फ्रीक्वेंसी डिसाइड नहीं करेगा कि लाउडनेस बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा। इसलिए ये अगर फ्रीक्वेंसी अगर चेंज होता है तो इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। फ़र्क किसको पड़ेगा? जो फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड है, पिच को पड़ेगा कि अगर फ्रीक्वेंसी अगर चेंज होगा तो वो भी चेंज होगा, फ्रीक्वेंसी अगर बढ़ेगा तो श्रिलनेस और पिच भी बढ़ेगा, अगर फ्रीक्वेंसी कम होगा तो श्रिलनेस और पिच भी कम होगा। मतलब ये डिफरेंसेस दो मेन डिफरेंस है। इसके ला-, अ-, अलावा भी अगर फ्रीक्वे-, अ, मान लो कोई डिफरेंस मिलता है तो मैं आपको कमेंट बॉक्स में बता दूंगा या डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा। अगर नहीं मिला तो इतना ही चलता है, आपको नोट्स बनाओ और नोट्स मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में, और बेस्ट नोट्स है मेरा, मतलब दो तीन बुक को, एनसीईआरटी को और गूगल बाबा को, बाईजूस बाबा को, सब बाबा को उठा के मैंने उसमें पटका है और एक अच्छा सा नोट्स तैयार किया है, तो उसको जाकर देखो ज़रूर। और यहाँ पे अब हम लोग चालू करने वाले हैं क्वालिटी, क्वालिटी ऑफ साउंड, तीसरा कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड क्वालिटी। देखो भाई ये है क्वालिटी, सबका बाप मतलब पिच और लाउडनेस का बाप, ये है पापा जी। मतलब characteristics of sound that enable us to distinguish between two sound of the sound of same loudness, same loudness and pitch produced by two different sound is called quality और टिम्बर। चाहे तुम क्वालिटी बोलो चाहे तो टिम्बर बोलो, दोनों बात में कोई फर्क नहीं है। क्वालिटी को टिम्बर भी बोला जाता है। Quality of sound is called timbre, quality of sound is called timbre. तो यहाँ पे क-, एक ऐसा कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड जिससे हमें दो डिफरेंट साउंड्स को, अ, डिस्टिंग्विश मतलब आइडेंटिफाई करने पे मदद करता है, वो भी किस में, सेम लाउडनेस और सेम पिच पे भी हम डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। किसकी मदद से? क्वालिटी की मदद से। मतलब किसी साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, साउंड किसी का सेम पिच पे है, सेम लाउडनेस पे है, लेकिन, लेकिन, अ, मतलब सेम लाउडनेस पे है, लेकिन वो डिस्टिंग्विश मतलब आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कौन सा साउंड इस किसका है और कौन सा साउंड, साउंड किसका है। किसकी मदद से? क्वालिटी की मदद से। हुआ ना सबका बाप क्वालिटी। तो कैसे कर सकते हैं? जैसे, जैसे कि अरिजीत सिंह और लता मंगेशकर का मैंने एग्जाम्पल लिया था, इसी से एग्जाम्पल लेके समझते हैं कि अरिजीत सिंह स्टेज पर गाना गा रहा है, बगल में खड़ा होकर लता मंगेशकर जी भी गाना गा रही है। तो अगर अरिजीत सिंह गाना गाए और सेम लाउडनेस पे, मतलब लाउडनेस का, अ, लाउडनेस सेम लाउडनेस पे गाए और सेम पिच पे भी गाए, सेम श्रिलनेस भी होना चाहिए और सेम लाउडनेस भी होना चाहिए, दोनों का लाउडनेस, लेकिन हम लोग उसको आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि ये लड़की का आवाज़ है, लता मंगेशकर जी का आवाज़ है और ये एक अरिजीत सिंह का आवाज़ है, ठीक, अरिजीत सिंह का आवाज़ है।
कैसे डिस्टिंग्विश करते हैं? क्वालिटी की मदद से। उनका बोलने का क्वालिटी अलग है, इनका बोलने का क्वालिटी अलग होता है, इसलिए सेम लाउडनेस सेम पिच होने के बावजूद भी हम लोग उसको डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये लता मंगेशकर जी का आवाज़ है और ये अरिजीत सिंह जी, अरिजीत सिंह का आवाज़ है। इस तरह से हम लोग डिस्टिंग्विश कर सकते हैं किसकी मदद से? क्वालिटी की मदद से, सेम लाउडनेस और पिच होने के बावजूद भी अगर दो अलग-अलग साउंड आया तो भी डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। This help us differentiate between the sound of musical instrument and between sound of male and female. मतलब ये क्वालिटी हमको किस पे मदद करता है? जैसे कोई इंस्ट्रूमेंट है, जैसे ड्रम हो गया, फ्लूट हो गया, वो सेम पिच और लाउडनेस पे बजाया जा रहा है, वो साउंड उसमें प्रोड्यूस हो रहा है, तो वो डिफ्रेंशिएट हो जाता है। फ्लूट की मदद, फ्लूट, अ, ये फ्लूट का से प्रोड्यूस हो रहा है ये आवाज़, और ये आवाज़ ड्रम से प्रोड्यूस हो रहा है। कैसे होता है? क्वालिटी की मदद से। एक मेल और फीमेल भी अगर एक लाउडनेस और एक पिच पे बोले तो भी उसका वो डिफ्रेंशिएट हो जाएगा उन दोनों का साउंड कि कौन सा साउंड किसका है, मतलब ये मेल का है और ये फीमेल का है। तो यहाँ पे हो गया क्वालिटी ख़त्म। तो मैं यहाँ पे एक डायग्राम आप लोगों को देना चाहता हूँ, तो सबसे पहले इसको नोट डाउन करो और मैं अभी डायग्राम को दिखाता हूँ आपको बोर्ड पे। तो ये रहा वो डायग्राम। तो यहाँ पे इस ईयर का डायग्राम को देखो आप लोग, कान का डायग्राम को, कि इसमें बहुत सारे पार्ट्स दिए गए हैं। तो यहाँ पे आपको मोबाइल पे इसको याद करवा, करवाना थोड़ा मुश्किल है, तो आप लोग इस डायग्राम को स्क्रीनशॉट मार लो, चाहे तो आप लोग को डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा इस फोटो का, तो आप लोग वहाँ से भी जाकर डाउनलोड कर लो और इस फोटो को ब-, बनाओ, डा-, ड्रॉ करो डायग्राम को। और यहाँ पे इसको सारे के सारे जो लेबल्ड हैं कि कहाँ पे कोकिला है, कहाँ पे, अ, कहाँ पे ईयर ड्रम है, कहाँ पे एनविल है, कहाँ पे हैमर है, कहाँ पे, अ, ईयर लोब है, सब कुछ यहाँ पे देखो और इसको समझो। समझना है, याद नहीं करना है। याद करना है मतलब पैरोट लर्निंग होता है उसका मतलब, याद करने का मतलब। यहाँ पे मेमोराइज करो इसको, समझो, अपने दिमाग में हटाओ कि कहाँ पे क्या चीज़ होता है, क्योंकि अगले वीडियो में ये भरदम प-, अ, प्रयोग होने वाला है, अ, यूज होने वाला है कि कोकिला, अ, कहाँ से कहाँ मतलब ट्रांसफ़र होता है, क्या अ, साउंड, साउंड दिमाग तक कैसे पहुँचता है कान से, तो कान कैसे उसको पहुंचाता है दिमाग तक, वो भी आपको पढ़ना है अगले वीडियो में। ये वीडियो अब समाप्त होने ही वाला है, तो इसको आप लोग नोट डाउन कर लो और यहाँ पे इस डायग्राम को भी पार लो और सबको लेबल्ड भी कर लो। ये ऑलमोस्ट हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, मेरे भी एग्जाम में ड्रॉ करने के लिए आया था, कुछ दिन पहले ही एग्जाम हुआ है, तो यहाँ पे हाफ ईयरली एग्जाम में आया भी है, तो ऑलमोस्ट हर एग्जाम में आता है, तो आप लोग इसको नोट डाउन कर लो।